हेलो गाइस, मैं हूं Ariyan. गाइस, आज के इस वीडियो में हम आपको HDFC Bank के FD के बारे में यानी Fixed Deposit के बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। जैसे कि अगर आप इस बैंक में अगर FD करते हैं तब न्यू इंटरेस्ट रेट के अनुसार आपके FD के ऊपर कितने इंटरेस्ट रेट दिया जाएगा, FD का बेसिक फीचर्स और बेनिफिट्स का रहेगा, सीनियर सिटीजन्स के लिए एक्स्ट्रा का बेनिफिट दिया जाएगा और साथ ही साथ एक एग्जाम्पल के तौर पे ये भी बताएंगे कि अगर आप HDFC Bank में अगर 1 लाख का FD करते हैं तब कितना मैच्योरिटी अमाउंट आपको दिया जाएगा। ये सभी बातें आपको डिटेल्स में बताएंगे। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। तो गाइस, जैसे कि मैं हर एक वीडियो में कहता हूं कि अगर आप किसी भी बैंक में अगर FD करते हैं तब पहले उस FD का बेसिक फीचर्स और बेनिफिट्स आपके लिए जानना जरूरी होता है ताकि इन फ्यूचर आपके लिए कोई दिक्कत ना आए। तो चलिए पहले जान लेते हैं HDFC Bank के FD के बेसिक फीचर्स और बेनिफिट्स के बारे में। तो जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि अगर FD ड्यूरेशन की बात करें यानी कितना दिन के लिए आप FD कर सकते हैं तब मिनिमम 7 दिन से मैक्सिमम 10 साल के बीच में किसी भी टाइम के लिए आप FD कर सकते हैं। अगर मिनिमम FD अमाउंट की बात करें तब मिनिमम केवल 5000 रुपया से आप FD कर सकते हैं। और आपके जानकारी के लिए बता दूं, मैक्सिमम यहाँ पे कोई भी लिमिट नहीं दिया गया है, यानी मैक्सिमम जितना भी अमाउंट आप चाहे आप FD कर सकते हैं। अगर नॉमिनेशन फैसिलिटी की बात करें तब वो भी फैसिलिटी यहाँ पे दिया गया है, यानी अगर आप चाहे तो आपके FD के लिए आप किसी को नॉमिनी भी रख सकते हैं। अगर प्रीमैच्योर विड्रॉल की बात करें यानी FD करने के बाद अचानक अगर आपके पैसे की जरूरत होता है तब अगर आप चाहे तो आपके FD का अमाउंट मैच्योर होने से पहले ही आप बैंक से उठा पाओगे। लेकिन आपको यहाँ पे जानकारी रखना है कि किसी कारण अगर आप प्रीमैच्योर विड्रॉल करते हैं तब मैक्सिमम 1% तक चार्जेस लगेगा। अगर इंटरेस्ट पे आउट की बात करें यानी FD के ऊपर आपका जितना इंटरेस्ट बनेगा, अगर आप चाहे तो वो इंटरेस्ट मंथली बेसिस पे यानी हर महीने में, क्वार्टरली बेसिस पे यानी 3 महीने अंतर, या फिर अगर आप चाहे तो वो इंटरेस्ट FD मैच्योर होने के बाद भी ले सकते हैं। तो गाइस, इस हफ्ते इस बैंक का बेसिक FD Features और बेनिफिट्स जो आपके लिए जानना जरूरी था। तो चलिए आप जान लेते हैं कि अगर आप HDFC Bank में अगर FD करते हैं तब न्यू इंटरेस्ट रेट के अनुसार आपके FD के ऊपर कितना इंटरेस्ट रेट दिया जाएगा। लेकिन इंटरेस्ट रेट बताने से पहले एक बात मैं आपको पहले ही बता दूं कि अगर आप सीनियर सिटीजन है यानी अगर आपकी उम्र अगर 60 साल या फिर 60 साल से ज्यादा है तब 7 दिन से 5 साल के बीच में FD करने पर आपका जो इंटरेस्ट रेट रहेगा वो नॉर्मल इंटरेस्ट रेट से 0.50% आपको ज्यादा इंटरेस्ट दिया जाएगा। और अगर आप सीनियर सिटीजन है और 5 साल एक दिन से 10 साल के बीच में अगर आप FD करते हैं तब आपका जो इंटरेस्ट रेट रहेगा वो नॉर्मल इंटरेस्ट रेट से 0.75% आपको ज्यादा इंटरेस्ट दिया जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि स्टार्टिंग जो इंटरेस्ट रेट है यानी 7 दिन से 14 दिन के अंदर FD करने पर जनरल सिटीजन के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा 3% और सीनियर सिटीजन के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा 3.50%। ठीक इसी तरह से इंटरेस्ट रेट बढ़ता रहेगा। और अगर आप एक साल के लिए FD करते हैं यानी एक साल से अगर 15 महीने के कम के टाइम के बीच में FD करते हैं तब जनरल सिटीजन के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा 6.60% और सीनियर सिटीजन के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा 7.10%।
अगर आप पंद्रह महीने से पाँच साल के बीच में FD करते हैं तब जनरल सिटीजन के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सेवन परसेंट और सीनियर सिटीजन के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सेवन पॉइंट फाइव जीरो परसेंट। और अगर आप पाँच साल एक दिन से अगर दस साल के बीच में FD करते हैं तब जनरल सिटीजन के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सेवन परसेंट और सीनियर सिटीजन के लिए जीरो पॉइंट सेवन फाइव परसेंट ज्यादा इंटरेस्ट दिया जाएगा, यानी सीनियर सिटीजन के लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सेवन पॉइंट सेवन फाइव परसेंट। तो गाइस चलिए आप एक एग्जांपल के तौर पे जान लेते हैं कि अगर आप HDFC Bank में अगर एक लाख के FD एक साल, पाँच साल या फिर मैक्सिमम टाइम यानी दस साल के लिए करते हैं तब तीनों अलग सिचुएशन में जनरल सिटीजन या फिर सीनियर सिटीजन के लिए कितना मैच्योरिटी अमाउंट आपको दिया जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि अगर जनरल सिटीजन के लिए अगर आप एक लाख के FD एक साल के लिए करते हैं तब आपके लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सिक्स पॉइंट सिक्स जीरो परसेंट और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा एक लाख छह हजार सात सौ पैंसठ रुपया का। गाइस अगर आप सीनियर सिटीजन के लिए अगर एक लाख के FD एक साल के लिए करते हैं तब आपके लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सेवन पॉइंट वन जीरो परसेंट और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा एक लाख सात हजार दो सौ नब्बे रुपया का। गाइस अगर आप जनरल सिटीजन के लिए अगर एक लाख के FD पांच साल के लिए करते हैं तब आपके लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सेवन परसेंट और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा एक लाख इकतालीस हजार चार सौ अठहत्तर रुपया का। गाइस अगर आप सीनियर सिटीजन के लिए अगर एक लाख के FD पांच साल के लिए करते हैं तब आपके लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सेवन पॉइंट फाइव जीरो परसेंट और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा एक लाख चौवालीस हजार नौ सौ नब्बे रुपया का। और गाइस अगर आप जनरल सिटीजन के लिए अगर एक लाख के FD मैक्सिमम टाइम यानी दस साल के लिए करते हैं तब आपके लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सेवन परसेंट और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा दो लाख एक सौ साठ रुपया का। और गाइस अगर आप सीनियर सिटीजन के लिए अगर एक लाख के FD दस साल के लिए करते हैं तब आपके लिए इंटरेस्ट रेट रहेगा सेवन पॉइंट सेवन फाइव परसेंट और आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा दो लाख पंद्रह हजार चार सौ पचास रुपया का। तो गाइस अगर ओवरऑल देखा जाए तो HDFC Bank का जो FD के ऊपर इंटरेस्ट रेट है वो आज के टाइम पे बहुत ही शानदार है। और जैसे कि आप जानते ही होंगे कि HDFC Bank इंडिया का number one private sector bank है, तो सिक्योरिटी के मामले में भी HDFC Bank काफी सिक्योर बैंक है। तो अगर आप किसी प्राइवेट बैंक में FD करना चाहते हैं और अगर आप अपने FD के ऊपर इतने इंटरेस्ट रेट पाने पर संतुष्ट होंगे तब HDFC Bank आपके लिए सही ऑप्शन हो सकता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर फिर भी कोई डाउट रहे तो कमेंट करके जरूर बताएं, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई जरूर करूंगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और इस तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.